दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों, सवालों की श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। आज का प्रश्न है, बर्बरीक का वध किसने किया? अपने उत्तर वीडियो में कमेंट करके अवश्य दें। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है व्यापारी की बेटी पर राजा की बुरी नजर। चलिए आज की कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, किसी शहर में एक व्यापारी रहता था। उसके एक बेटी थी। एक बार उस व्यापारी को अपने व्यापार के काम से कहीं बाहर जाना पड़ा, पर वह अपनी उस बेटी को अकेले छोड़ने से डरता था, क्योंकि एक राजा की नजर उसकी बेटी पर थी और वह उस राजा से अपनी बेटी की शादी करना नहीं चाहता था। जाना जरूरी था, सो जाने से पहले उसने अपनी बेटी से कहा, बिटिया, मैं जरा अपने धंधे के काम से बाहर जा रहा हूँ, पर तुम मुझको वचन दो कि जब तक मैं वापस नहीं आता तब तक ना तो तुम घर के दरवाजे से बाहर झांकोगी और ना ही किसी को घर के अंदर झांकने दोगी। वह बोली, पिताजी, मुझे घर में बिल्कुल अकेले रहते हुए बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। क्या मैं एक तोता भी अपने साथ के लिए रख सकती हूँ? व्यापारी जो बेचारा अपने बेटे के लिए ही जीता था, तुरंत बाजार गया और अपनी बेटी के लिए एक तोता खरीद लाया। उसको एक बूढ़ा मिल गया था जिसने उस तोते को एक रुपए के बदले में उसे बेच दिया था। वह उस तोते को अपनी बेटी के पास ले गया और उस तोते को उसको देकर और आखिर तक उसको उपदेश देने के बाद अपने काम पर चला गया। जैसे ही वह व्यापारी अपने घर से बाहर गया तो उस राजा ने जो उससे शादी करना चाहता था उस लड़की से मिलने की नई नई तरकीबें सोचने शुरू कर दी। उसने एक बुढ़िया को बुलाया, उसको उस लड़के के लिए एक चिट्ठी देकर उस लड़के के घर भेजा। इस बीच उस लड़की ने तोते से बात करना शुरू कर दिया। मुझसे बात करो ओ तोते, मुझसे बात करो ना। तोता बोला, अच्छा तो लो सुनो, मैं तुमको एक बहुत अच्छी कहानी सुनाता हूँ, जरा ध्यान से सुनना। एक बार की बात है कि एक राजा था जिसकी एक बेटी थी। वह उसकी अकेली बेटी थी। उसके ना तो कोई बेटा था और ना ही उसके कोई और अन्य बेटी थी। उसके साथ कोई खेलने वाला भी नहीं था, इसलिए उसके माता-पिता ने उसके लिए एक इतनी बड़ी गुड़िया बनवा दी थी जितनी बड़ी वह खुद थी। उन्होंने उसको वैसे ही कपड़े भी पहना दिए जैसे उनकी बिटिया पहनती थी। अब जहां भी वह राजकुमारी जाती, उसकी गुड़िया भी उसके साथ ही जाती थी। दोनों को एक साथ देखकर कोई यह नहीं कह सकता था कि इनमें से कौन सी राजकुमारी थी और कौन सी गुड़िया थी।
एक दिन राजा अपनी बेटी और उसकी गुड़िया को लेकर अपनी गाड़ी में जंगल में जा रहा था कि रास्ते में दुश्मनों ने उसकी गाड़ी पर हमला कर दिया। राजा मारा गया और दुश्मन राजा की बेटी को लेकर भाग गए, पर गुड़िया को वे वहीं छोड़ गए। सो वह वहीं छोड़ी हुई गाड़ी में ही पड़ी रही। लड़की खूब रोई, खूब चिल्लाई तो दुश्मनों ने उसको भी वहीं छोड़ दिया और भाग गए। वह लड़की बेचारी अकेले जंगल में भटकती रही। भटकते भटकते वह एक रानी के दरबार में पहुंच गई और वहां जाकर वह रानी के यहाँ नौकरानी बन गई। वह लड़की बहुत होशियार थी, सो रानी उसको बहुत प्यार करती थी। यह देखकर रानी के दूसरे नौकर उससे जलने लगे। उस लड़के को रानी की नजरों में नीचे गिराने के लिए जाल बिछाने लग गए। उन्होंने उस लड़की से कहा, तुमको तो मालूम है कि रानी जी तुमको बहुत प्यार करती हैं और तुमको हर बात बता देती हैं, पर एक बात ऐसी है कि जो हमको मालूम है और तुमको नहीं। लड़की ने पूछा, ऐसी कौन सी बात है जो सबको मालूम है पर मुझे नहीं? रानी जी तो मुझे अपनी हर एक बात बताती हैं। नौकरों ने तब उसको बताया, वह बात यह है कि रानी के एक बेटा था जो मर गया है। यह सुनकर वह लड़की रानी के पास गई और बोली, रानी जी, क्या यह सच है कि आपके एक बेटा था और वह मर गया है? यह सुनकर रानी तो बेहोश होते होते बची। भगवान जाने यह सच्चाई उस लड़की को किसने बताई, क्योंकि केवल यह कहने की सजा ही रानी का बेटा मर गया था, मौत थी, इसलिए उस लड़की को भी मरने की सजा सुनाई जानी चाहिए थी। पर रानी को उस लड़की पर दया आ गई और उसने उसको बजाय मौत की सजा सुनाने के एक तहखाने में बंद कर दिया। तहखाने में बंद होने के बाद वह लड़की बहुत ही उदास और नाउम्मीद हो गई। उसका खाना पीना छूट गया और वह रात रात भर रोने लगी। एक दिन आधी रात को जब वह रो रही थी तो उसने दरवाजे की कुंडी खड़कने की आवाज सुनी और पांच आदमी अंदर आते देखे। उन पांच आदमियों में से चार आदमी जादूगर थे और पांचवा रानी का बेटा था। रानी के बेटे को उन जादूगरों ने वहीं उसी तहखाने में कैद कर रखा था, जिसको वे समय समय पर घुमाने ले जाते थे और वापसी आने पर वे किसी को दिखाई नहीं देते थे। उसी समय उस लड़की की नौकरानी ने तोते की वह कहानी बीच में ही रोक दी। वह उस लड़की के लिए किसी की चिट्ठी लेकर आई थी। असल में वह चिट्ठी उसी राजा की थी जो उस लड़की से बहुत प्यार करता था और उससे शादी करना चाहता था, और उस लड़की का पिता भी उसी के डर से अपनी बेटी को अकेला छोड़ना नहीं चाहता था। पर उस राजा ने किसी तरह व्यापारी के उस लड़की तक पहुंचने की तरकीबें निकाल ली थी। पर लड़की को तो उस तोते की कहानी बहुत अच्छी लग रही थी और वह यह जानने के लिए बहुत उत्सुक थी कि उस कहानी में आगे क्या हुआ, क्योंकि अभी तो उसमें कहानी का सबसे अच्छा हिस्सा आने वाला था। वह अपनी नौकरानी से बोली, मैं कोई चिट्ठी नहीं लूंगी जब तक मेरे पिता नहीं आ जाते। तोते, तुम अपनी कहानी जारी रखो। वह नौकरानी वह चिट्ठी वहां से वापस ले गई और तोते ने अपनी कहानी फिर से शुरू कर दी।
सुबह को कारागर के सिपाही ने देखा कि उस लड़की ने तो कुछ खाया पिया ही नहीं है। यह बात उसने जाकर रानी को कही। यह सुनकर रानी ने उस लड़के को बुला भेजा तो लड़की ने उसे बताया कि उसका बेटा तो ज़िंदा था और वह भी उसे तहखाने में ही चार जादूगरों का कैदी था। वे उसको हर रात घुमाने ले जाते थे और उस तहखाने में आकर गुम हो जाते थे। रानी यह सुनकर बहुत खुश हुई। उसने तुरंत ही अपने बारह सिपाहियों को हथियार लेकर तहखाने में भेज दिया। उन्होंने उन चारों जादूगरों को ढूंढकर मार डाला और रानी के बेटे को उनसे छुड़ा कर ले गए। रानी अपना बेटा पाकर बहुत खुश हुई। उसके बाद रानी ने उस लड़की की शादी अपने बेटे से कर देने के लिए सोचा, क्योंकि उसी ने तो उसको ज़िंदा किया था और जादूगरों के हाथ से बचाया था। तभी उस लड़की की नौकरानी ने फिर से दरवाज़ा खटखटाया और ज़ोर दिया कि उसको वह चिट्ठी पढ़ लेनी चाहिए। लड़की बोली, ठीक है ठीक है, अब जब यह कहानी खत्म हो गई है तो मैं यह चिट्ठी पढ़ सकती हूँ। पर तभी तोता जल्दी से बोला, पर यह कहानी अभी खत्म नहीं हुई, अभी तो यह कहानी और बची है, तुम सुनो तो। वह आगे बोला, लेकिन वह लड़की उस रानी के बेटे से शादी नहीं करना चाहती थी। उसने रानी से उसके बदले में धन मांगा और एक आदमी के कपड़े मांगे। रानी ने जब उसको धन और कपड़े दोनों दे दिए तो वह उस राज्य को छोड़कर वहाँ से दूसरे शहर चली गई। उस दूसरे शहर के राजा का बेटा वह भी बहुत बीमार था और कोई वैद्य उसको ठीक नहीं कर पा रहा था। उसकी बीमारी यह थी कि आधी रात से लेकर सुबह तक वह ऐसा हो जाता था जैसे किसी भूत प्रेत या आत्मा ने उसके ऊपर अपना असर कर रखा हो। यह लड़की आदमी के वेश में वहाँ गई और उन लोगों से कहा कि वह वैद्य है और किसी दूसरे देश से आया है। वह राजा के बेटे का इलाज करना चाहता है और इस इलाज के लिए वह उस राजा के नौजवान बेटे के साथ एक रात अकेले रहना चाहता है। कोई राजा के बेटे का इलाज कर दे, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती थी। सो उसको राजा के बेटे के साथ एक रात अकेले रहने की इजाज़त मिल गई। इससे पहले तो उस लड़की ने राजा के बेटे के पलंग के नीचे देखा तो वहाँ उसको एक चोर दरवाज़ा दिखाई दिया। उसने वह चोर दरवाज़ा खोला और उसके अंदर चली गई। वहाँ से वह एक बरामदे में निकल आई थी। बरामदे के दूसरे छोर पर उसको एक जलता हुआ दिया दिखाई दिया। उसी समय नौकरानी ने फिर से दरवाज़ा खटखटाया। उस लड़की को बताया कि एक बुढ़िया उस लड़की से मिलना चाहती थी। वह बुढ़िया कहती है कि वह उस लड़की की चाची है, पर असल में यह बुढ़िया उस लड़की की कोई चाची नहीं थी। यह तो उसी राजा की भेजी हुई बुढ़िया थी जो उसको बहुत प्यार करता था और उससे शादी करना चाहता था। पर वह लड़की तो कहानी सुनने में इतनी मस्त थी कि उसने अपनी नौकरानी से कहा कि वह अभी इस समय किसी बुढ़िया बुढ़िया से नहीं मिलना चाहती। और फिर तोते से बोली, तोते, तुम अपनी कहानी जारी रखो। तोते ने अपनी कहानी फिर से आगे बढ़ाई। सो वह लड़की उस बरामदे में आगे बढ़ती गई बढ़ती गई और दिए के पास तक पहुँच गई। वहाँ जाकर उसने देखा कि एक बुढ़िया आग पर एक बर्तन रखकर कुछ उबाल रही थी। वह एक प्रकार की दिमाग को खराब कर देने वाली औषधि थी। वह ऐसा इसलिए कर रही थी क्योंकि राजा ने उसके लड़के को फांसी दिलवा दी थी।
लड़की ने एक बर्तन से उस औषधि को निकाला और उसको ले जाकर एक गड्ढे में दबा दिया और उस बुढ़िया को मारकर वह औषधि की काट वहां से ले आई और राजा के लड़के को पिला दी, जिससे राजा का लड़का बिल्कुल ठीक हो गया। राजा को बाद में पता चला कि वह कोई लड़का नहीं था, बल्कि एक लड़की थी। राजा बोला, तुमने मेरे बेटे को ठीक किया है, इसलिए अपना आधा राज्य मैं तुमको देता हूँ, पर तुम क्योंकि एक लड़की हो इसलिए तुम मेरे बेटे से शादी कर लो और रानी बन जाओ। व्यापारी की लड़की बोली, यह तो बड़ी अच्छी कहानी है, अब तो कहानी खत्म हो गई, अब मैं उस स्त्री से मिल सकती हूँ जो कहती है कि वह मेरी चाची है। पर तोता फिर बोला, पर अभी यह कहानी खत्म नहीं हुई, अभी तो कहानी और है, तुम सुनती रहो। और तोते ने अपनी कहानी आगे बढ़ाई। सो उस लड़की ने इस राजा के बेटे से भी शादी नहीं की और दूसरे शहर चली गई। उस शहर के राजा का बेटा भी किसी के जादू के असर में था, वह बोलता नहीं था। वहां भी उसने उस लड़के के साथ एक रात अकेले रहने की इजाजत मांगी, सो उसको तुरंत दे दी गई। रात को वह उस लड़के के पलंग के नीचे छिप गई। आधी रात को उसने खिड़की के रास्ते दो जादूगरनियां आती देखी। उन्होंने उस लड़के के मुख से पत्थर का छोटा सा टुकड़ा निकाला तो वह बोलने लगा, पर जाने से पहले वे जादूगरनियां उस पत्थर के टुकड़े को फिर से उस लड़के के मुख में रख जाती तो वह फिर से नहीं बोल सका। तभी किसी ने फिर दरवाजा खटखटाया, पर व्यापारी की लड़की अपनी कहानी सुनने में इतनी मस्त थी कि उसने उस खटखटाहट की आवाज ही नहीं सुनी और उस तोते ने अपनी कहानी जारी रखी। उस लड़की ने फिर से राजा से उसके बेटे के कमरे में रहने की इजाजत मांगी, सो उसको तुरंत मिल गई। अगली रात जब वे जादूगरनियां दोबारा आई, उन्होंने वह पत्थर का टुकड़ा राजा के बेटे के मुख से निकालकर उसके बिस्तर पर रखा तो उस लड़की ने उसके बिस्तर की चादर को झटका दिया और वह पत्थर उस राजकुमार के बिस्तर से नीचे गिर गया। लड़की ने हाथ बढ़ाकर उस पत्थर को उठा लिया और अपनी जेब में रख लिया। सुबह को जब वे जादूगरनियां जाने लगी और उन्होंने उस पत्थर के टुकड़े को राजा के बेटे के मुख में रखने के लिए खोजा तो उनको वह पत्थर ही नहीं मिला। पत्थर ना पाकर वह वहां से भाग निकली और दोबारा उस राजमहल में फिर कभी नहीं आई। अगले दिन राजकुमार ठीक था तो पूरे शहर में खूब खुशियां मनाई गईं और उस लड़की को वैद्य के नाम से मशहूर कर दिया गया। इधर दरवाजे पर खटखटाहट चालू रही और व्यापारी की लड़की अंदर आ जाओ कहने ही वाली थी कि उसने पहले तोते से पूछा, अभी यह कहानी और है या खत्म हो गई? तोता बोला, यह कहानी तो अभी और है, तुम सुनती रहो। पर वह लड़की वहां वैद्य के रूप में भी रुकने के लिए तैयार नहीं थी, सो वह एक और शहर चली गई। इस शहर में जाकर उसने सुना कि वहां का राजा पागल हो गया है। वह पागल इसलिए हो गया था कि जंगल में उसको गाड़ी में पड़ी एक गुड़िया मिली थी और वह उस गुड़िया के प्यार में पागल था। बस वह हमेशा ही अपने कमरे में बैठा रहता और उस गुड़िया को देखता रहता और रोता रहता। रोता वह इसलिए था कि वह जिंदा नहीं थी। वह लड़की राजा के सामने गई, तब भी वह उस गुड़िया को लिए बैठा था और रो रहा था।
उसको देखते ही वह बोली, अरे यह तो मेरी गुड़िया है, यह आपको कहाँ से मिली? और राजा उसको देखते ही बोला, यह तो मेरी दुल्हन है। राजा इस बात पर चकित था कि उन दोनों की सूरतें कितनी मिलती जुलती थी और किस तरीके से वह उसको देखते ही पहचान गया। दरवाजे पर फिर से खटखटाहट हुई तो अब के बार तोता बहुत परेशान हो गया, क्योंकि वह अपनी कहानी को इससे आगे नहीं बढ़ा पा रहा था। पर फिर भी वह बोला, एक मिनट एक मिनट, बस जरा सी कहानी और बची है, वह हम और खत्म कर लें, फिर तुम अपनी चाची से मिल लेना। पर उसको उस कहानी को आगे बढ़ाने का कोई और मामला नहीं मिल रहा था। अब वह उस कहानी को आगे कैसे बढ़ाए? तभी किसी ने दरवाजा फिर से खटखटाया और आवाज लगाई, दरवाजा खोलो बेटी, दरवाजा खोलो, मैं तुम्हारा पिता। सो तोता बोला, ठीक है, बस तुम्हारे पिताजी आ गए, अब हम कहानी यहीं खत्म करते हैं। राजा ने उस लड़की से शादी कर ली और वे खुशी खुशी रहने लगे। कहानी खत्म हो गई थी, सो वह लड़की तुरंत ही दरवाजा खोलने चली गई और दरवाजा खोलकर अपने पिता से लिपट गई। पिता बोला, मुझे लग रहा है कि आज तुम मेरा कहना मानकर घर में ही रही, और हाँ, तुम्हारा तोता कैसा है? बहुत अच्छा है पिताजी। सो वह दोनों तोते को देखने अंदर गए तो उन्होंने देखा कि तोता तो वहां कहीं नहीं था, बल्कि उस तोते की जगह एक बहुत ही सुंदर नौजवान खड़ा था। वह नौजवान उस लड़की के पिता से बोला, मुझे माफ कीजिए, मैं एक राजा हूं जिसको एक तोते में बदल दिया गया था, क्योंकि मैं आपकी बेटी से बहुत प्यार करता था। मुझे मालूम था कि मेरा एक दुश्मन राजा इनको भगा ले जाना चाह रहा था, तो मैं एक तोते का रूप रखकर इनको एक इज्जतदार ढंग से इनका मन बहलाने के लिए और इनको दुश्मन राजा के चुंगल से बचाने के लिए यहाँ आ गया। मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने अपने यह दोनों काम सफलता से निभा दिए हैं और अब मैं आपसे अपनी शादी के लिए आपकी बेटी का हाथ मांगता हूँ, आप अगर इजाजत दें तो। यह सुनकर व्यापारी बहुत खुश हुआ। उसने शादी के लिए हाँ कर दी और अपनी बेटी की शादी उस राजा से कर दी। यह सुनकर वह दुश्मन राजा तो बहुत गुस्से में भर गया, पर वह कुछ भी नहीं कर सका। इस प्रकार तोता बना राजकुमार और व्यापारी की बेटी खुशी खुशी जीवन बिताने लगे। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।